यह है Yamaha EP E seventy A एक नेकबैंड वायरलेस ईयरफोन्स। ये प्रीमियम कैटेगरी में आता है और इसमें तीन खास चीज़ है, listening care, listening Optimiser और A N C, active noise cancellation. A N C I am sure आप में से काफ़ी लोग जानते हैं, Active Noise Cancellation, जो कि बैकग्राउंड आवाज़ों को कम करता है। ये सुनिए विदाउट ANC
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming.
और ये with ANC।
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming.
इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और इसमें वो सारे features हैं जो कि आपको दूसरे नेकबैंड वाले ईयरफोन्स में मिलता है। तो ये है Yamaha EP E seventy का बॉक्स पैक। चलिए मैं फटाफट इसकी unboxing करके आपको बताता हूँ। प्रीमियम लेवल का नेकबैंड वाला वायरलेस ईयरफोन्स है और जो बॉक्स पैकिंग है ये भी एकदम प्रीमियम लेवल की है। तो बॉक्स के अंदर जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है नेकबैंड वायरलेस ईयरफोन्स। इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिया हुआ है। ये है ईयर टिप्स। ये एक्स्ट्रा स्मॉल, स्मॉल, लार्ज और एक्स्ट्रा लार्ज साइजेस में अवेलेबल है। और ये जो बॉक्स है इसके अंदर ये बहुत ही बढ़िया पाउच दिया हुआ है। इसमें आप ये जो नेकबैंड वाला ईयरफोन्स है इसे स्टोर कर सकते हैं और ट्रैवलिंग के लिए ये काफ़ी काम में आ सकता है। इनके अलावा ये है बुकलेट जिसमें यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। बॉक्स में USB to type C cable दिया हुआ है। ये स्पेशल टाइप का अडेप्टर है जो कि आप एयरलाइंस में यूज़ कर सकते हैं। और ये type C to three point five M M audio jack cable दिया हुआ है। तो अगर आप इस केबल को यहाँ पर जो टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है इसमें अगर कनेक्ट करेंगे तो ये एक तरह से वायर्ड ईयरफोन्स बन जाता है। तो ये है Yamaha का ईयरफोन्स, वाइट कलर का है, नेक बैंड के साथ में आता है। और जो नेक बैंड है इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, फ्लेक्सिबल है। इस पर रबर मटेरियल का उपयोग किया गया है। और ये जो भाग है इसे आपको आपका जो नेक है वहाँ पर पहनना है। और ये देखिए ये है ईयरबड्स जिन्हें वायर के ज़रिए ये जो नेक बैंड है इसके साथ में कनेक्ट किया हुआ है। ये मैग्नेटिक नहीं है। जो ईयरबड्स है इनका जो शेप है ये भी काफ़ी यूनिक टाइप का है। कानों में आपके बहुत ही कंफर्टेबली फिट होने वाले हैं और लॉन्ग यूज़ के हिसाब से भी ये काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, ये बेसिकली ANC के लिए है। आप इसे एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं ANC को। आर लिखा हुआ है, ये आपका जो राइट नेक है वहाँ पर जाने वाला है। और यहाँ पर लेफ़्ट लिखा हुआ है। लेफ़्ट साइड पर कुछ बटन्स दिया हुआ है जिससे आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हैं और अगर आपको कॉल आता है तो उसे आप रिसीव भी कर पाएंगे इस बटन का उपयोग करके। यहाँ पर एक और बटन दिया हुआ है ऑन ऑफ के लिए और एलईडी नोटिफिकेशन भी है।
अगर मैं इसे प्रेस करूँ, ये देखिए जो एलईडी है ये अब ब्लिंक हो रहा है। चार्जिंग के लिए यहाँ पर टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है और ये जो पोर्ट है इसका उपयोग करके आप इसे एज अ वायर्ड ईयरफोन्स की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये है यामाहा एप्लीकेशन जिसे मैंने मेरा जो स्मार्टफोन है उसमें इंस्टॉल किया है। अगर कोई फर्मवेयर अपडेट आएगा तो यहाँ से आप उसे कर पाएंगे। और ये देखिए Listening Care ऑन है और Listening Optimiser भी ऑन है। नॉइस कैंसिलेशन ऑफ है, इसे मैं ऑन कर देता हूँ। अब ये ऑन हो गया है। तो यहाँ से ये जो एप्लीकेशंस हैं इनका उपयोग करके जितने भी ये फीचर्स हैं इन्हें आप एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। ऑटो पावर ऑफ का भी ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें और ज़्यादा ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। बहुत ही सिंपल एप्लीकेशन है। I am sure आप में से काफ़ी लोगों ने ये महसूस किया होगा कि जब कभी आप कोई कंटेंट सुनते हैं, खास करके नेटफ्लिक्स हो या फिर अमेज़ॉन प्राइम हो, उसके कंटेंट देखते हैं और फिर आप यूट्यूब पर स्विच करते हैं तो जो वॉल्यूम है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। तो इसमें Listening Care फीचर दिया हुआ है जो कि बेसिकली साउंड बैलेंस को करेक्ट करता है वॉल्यूम के हिसाब से। इसका मतलब ये है कि अगर वॉल्यूम लो भी होगा या फिर हाई भी होगा तो भी आपको बैलेंस्ड साउंड सुनाई देने वाला है। और ख़ास करके अगर आप लोअर वॉल्यूम में कोई ऑडियो सुनते हैं तो जो हाई और लो फ्रीक्वेंसी है उसमें इतना मज़ा नहीं आता है। तो वैसा इशू आपको इस पर नहीं मिलने वाला है। Listening Care जो है इसे आप एनेबल रखिए। इसके अलावा एक और फीचर है Listening Optimiser. ये Listening Care का ही एडवांस्ड फीचर है। अब ये जो फीचर है ये करता क्या है कि जो वॉल्यूम है रियल टाइम में उसे मॉनिटरिंग करता है और जो इक्वलाइज़र है उसे एडजस्ट करता है ताकि जो रिकॉर्डिंग लेवल्स है और जो डायनामिक रेंज है वो एकदम एक्यूरेट हो और परफेक्टली बैलेंस्ड हो। तो ये जो दो फीचर्स हैं, एक बार आपने इन्हें एक्टिवेट कर दिया उसके बाद में आपको जो वॉल्यूम है उसे एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली ये जो Neckband Earphones है ये आपको परफेक्ट और बैलेंस्ड साउंड एक्सपीरियंस देने वाले हैं, चाहे वॉल्यूम लाउड हो या फिर लो हो। और मान लीजिए अगर आप कोई ऐसे एनवायरनमेंट में है जहाँ पर जो बैकग्राउंड आवाज़ है वो ज़्यादा है, तो जाहिर है आप ऐसे सिचुएशन में जो वॉल्यूम है उसे इंक्रीज़ करने वाले हैं। ये जो यामाहा ईयरफोन्स है ये इंटेलिजेंटली साउंड लेवल्स को कंट्रोल करता है और उसे ऑप्टिमाइज भी करता है बैकग्राउंड नॉइज़ लेवल्स के हिसाब से, और जो साउंड रेशियो है उसे मेंटेन रखता है। मतलब कि आप अपना फेवरेट म्यूज़िक को लो वॉल्यूम पर भी इंजॉय कर पाएंगे। प्रिसाइसली यामाहा ये काफ़ी पुराना ब्रांड है और साउंड से एसोसिएटेड है। और ये जो ईयरफोन्स हैं ये अलग ही लेवल के हैं, प्रीमियम क्वालिटी के हैं। ये जो नेक बैंड है बहुत ही कंफर्टेबल है और ये जो ईयरबड्स हैं कानों में बहुत ही बढ़िया तरीके से फिट होते हैं, इतनी आसानी से गिरने वाले नहीं हैं। लॉन्ग यूज़ के लिए एकदम परफेक्ट है। इसमें जो बिल्ट इन माइक्रोफोन है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। जो दूसरा व्यक्ति है उसे आपकी आवाज़ बहुत ही क्लियरली सुनाई देने वाली है। और साउंड क्वालिटी की अगर बात करें तो अमेजिंग है। बेस बढ़िया है, जैसे इंडियन यूज़र्स को पसंद आता है। वोकल्स भी क्लियर है और इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी बढ़िया है। मैं खास करके कुछ वेरिएशंस सुनने की कोशिश करता हूँ तो वैसा वेरिएशन मुझे इसके साथ में सुनाई दिया है। अगर मैं इसे रेटिंग दूं तो मैं इसे 4.8 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दूंगा। इससे आप समझ गए होंगे कि इसकी जो क्वालिटी है इम्प्रेसिव लेवल की है। इसके साथ में मैंने गेम भी खेला है और बहुत ही मामूली सा लैग है लेकिन एक्सेप्टेबल है। वैसे ये वायर्ड कनेक्टिविटी भी सपोर्ट करता है। अगर आपके पास कोई ऐसा स्मार्टफोन है जो कि ऑडियो जैक के साथ में आता है, तो उसे आप यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर आपको लैग नहीं मिलने वाला है। Battery life up to 18 hours non stop. Again depend करता है कि आप ANC feature use करते हैं या नहीं। चार्जिंग के लिए तकरीबन 2.5 आवर्स के आसपास लग जाते हैं। और जहाँ तक ANC feature का सवाल है, ये भी काफ़ी इम्प्रेसिव है, जैसे कि प्रीमियम ईयरफोन्स में होता है। इस पर जो बटन्स दिया हुआ है इसका उपयोग करके आप जो मीडिया है उसे कंट्रोल कर सकते हैं और जो कनेक्टिविटी है ये भी काफ़ी अच्छी है। वॉइस इनपुट भी सपोर्ट करता है, आप Google Assistant या फिर सीरी का उपयोग कर सकते हैं। वेट है 62 ग्राम्स, इसमें Bluetooth 5.0 टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है और ये इन सारे प्रोफाइल्स को सपोर्ट करता है। Qualcomm aptX Adaptive technology का भी उपयोग कर रहा है। इसका प्राइसिंग है twenty three thousand six hundred rupees. Link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।